ये कहानी सन 1969 की है जब मुंबई बॉम्बे हुआ करता था और गुजरात और महाराष्ट्र दोनों बॉम्बे प्रसिडेंसी का हिस्सा थे अंग्रेजों को गए 12 साल हो गए थे लेकिन उनका असर अब भी पुर्जोर था नशाबंदी सिर्फ कहने को थी क्योंकि शराब पीने या पिलाने वालों की कोई कमी नहीं थी मुकद्दमों का फैसला तब जज की बजाय जूरी किया करती थी और राज कपूर की फिल्म अनाडी ने धूम मचा रख्ये थी उन दिनों भारतिय नौ सेना का दबदवा हिंद महासागर क्षत्र में तेजी से बढ़ रहा था स्थिर्ण संप्राइब करेंगे में भारतिय राज करते बडिएाब्स कर्दान को देकैंगार्ट कर्दा थाज़ सिंवल स्थिर्ण स्थिर्ण प्रिछ करते है चीफ सार्फ एग्ष्ट पर बिड़िझ यस सर्थ एक्षर रेक्षिट बिच्टन एक्षिट बिच्टन सर्थ आरस्तन तेक चर्च एक्षिट रेक्षिट आर एक्षिप्यू के अर्दिट रवियान जिस्टन कि अचर। ने करिंटी या एक्षिट रेक्षिट चीफ साब मशीन गन चर्टन आया आय कि लिए निकर्ट कि लिए रुट ईक लिए राट कि अरुट विन्स इख्जो शुच्ट अफ उन्स मैं जा है। इज कुछिलेख कि एंडेल अगलोव और आपकरें है। और आपकरी अगलोवा को आपक प्रियूए!!! इंस्टेड फिफ्ट अफ में में सब विकरम साब की गाड़ी आ गए कर रोटसर लेकर, और खेंगे प्रूंचे की निर्ण फिर्ण है यजब खिर्ण इस पार शुब क्वर्द करना खाब झांक जड़ कर दो प्राइब अ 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 कुश्म अ अ बूला CYNTHYA? CYNTHYA? Where are you? मैं सा बाहर गाया साब कब? कल कल दू पैर थैंक यू हलो प्रीथी रूस्तम ओ हाय रूसी कब आए बस अबी सिंथय को फोन देना प्लीज सिंथया तो यहां नहीं है इन फैट मुझे तो कई दिनों से नहीं मिली ओकी ओकी बट क्लुभ का अचल कई तो झाओ अचल बट राव तो आग फसलन क्लाव वुप मेरी प्यारी सिंथियां, तुम्हारे जिसी औरत लाखों में एक है, मैं तुम्हारी खुबसूर्थी की बहुत कदर करता हूँ, तुम्हारे साथ बिताई हुई उस रात की यादे, मुझे सोने नहीं देती, तुम्हारे और सिर्फ तुम्हारे. याधे और सिर्फ स्कुद सिर्फों में थेताई है, स्कुद सिर्फ मुझे यजिए रुड़ी vist, यसी सिर्फ पावरी बेसी की इा, यहारे खुदू अर्सक्टर, जीकिन कमांदर श्फ्विया है, अर्सक्का Wind通 ? कि अपिन नहीं कि अपिन नहीं आप मिस्यूरी रुसी है रहने दो जम्ना भई हाँ कि अपने के अपने के लिए दया है हाथों में तेरा हाथ हो और सफर पे तेरा साथ हो आँखों में डाल कर आँखे पिन कहे ही सारी बात हो खुश्बू तुमारी जुल्फों की अब तक बसी है सांसों में महक याती है रूह मेरी जब आती हो तुम बाहूं में तुम्हा तुम्हारा और सुर्फ तुम्हारा और सिर्फ तुम्हारा व्क्रम रुष्यूसी लाग एक झाल प्रॉसी प्रॉसी लाग, लाग, लाग झाल पंग सकता हुआता है कर दो सकते हैं और सकते हैं और बाग, कर आपके का ते कि और रिए में खावरण से को रखेंगे। बाद आपटू निए और आप डिए आपका। गुद्मानिंग सर बाद बॉक्रम है? विकरम सर तो आई नही है अभी तक, आप बैठी ना, मैं आपके लिए चाह या काफी मंगवा देती ना नो थैंक यह यह लुकिंग गॉजिस तदेः थाई बाई क्यों से भना भाई? आच्छ कि अधस्ट. हर कि अंधस्ट. कि अंधस्ट. एंधस्ट. आत्सका स्टेधे कि हुआ हाग झालwerk कि आत्सका ही। लोगोडार दरीक्हार। जयदा, बनावडार। साहिब डेला। कुछ बोला किया। नहीं साहिब। जाहिन साहिब। सच बदाओ कल रात ड्यूटी के वक्त कहां थे तुम लोग कसम से सर कर रात को जीप लेके पेट्रोलिंग में निकले और टायर पंक्चर हो गया बहुत ढूंडने के बाद एक दुकान मिली उदर पंक्चर बनाया इत्फाक तो नहीं हो सकता तुम लोग वही जीप लेके निकले जिसका वायरलेस खराब है और फिर उसका टायर भी पंक्चर हो गया और अब तुम दोग ड्यूटी ख़तम होने के वक्त वापिस आ रहे हैं साब आपसे जूट थोड़ा ही बूलेंगे चलो तुम्हारी बात मान लेते हैं एक काम करो चारो एक रिपोर्ट बनाओ बहुत लंबी चावडी रिपोर्ट नहीं लिखने हैं सिर्फ इतना लिख दो कौन सा टायर पंक्चर हुआ था आपस में कंसल्ट किये बगैर कि माफ करना साब कल ज्यादा काम नहीं था तो अब लोग चौपड़ी पे तफ्री कर रहे थे बाटेल सार चारों की साथ दिन की तनखा काट पर साथ आउट कि बॉंबे स्यादी के सबसे काविल अफसर को चूना लगाने की एक और नाकामियाब कोशिश यह मेरे आखरी से नेचर हैं जी कल से चुट्टी वे जा रहा हूं फिर पंदर दिन अरा आप मैं कमांडर रुस्तम पावरी इंडियन नेवी मेरे हाथों से विकरम मकीजा का खून हो गया है और मैं सरेंडर करना चाहता हूं कैना हव ग्लास अवाटर पीस कैना हूं याद यादः जया प्रुटी और्या अव्टी जया जया म हो हुट वाट? कमैं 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 कैना मेडम रुगी ये, अख पुब दो वो थे एल इज जो आए जो विंसेंट लोबो, इंवेस्टिगेटिटिंग ओफिसर, रूसम पावरी ने मेरे भाई को मारा है, आप उसे अभी ही गिरिफसार कीजिए, कमांडर पावरी ने आदा गंटा पेले खुदी पुलिस टेशन में सरेंडर किया है, तो आप यहां क्या कर रहे है, गो दे इंटेरो को अपका लुपर तख है, और जिस जो अदूपर तख है, तो रहे हैं तो अदुसर, बेसार, आपका यहां में और चाहर आपका है, डेशन सेँचांडर कर देए, अध्याटि सबस्थार कंटेशिए, कि अध्याट रहे हैं उसे ख़िए मैंडरे यहां की जरी थवार मेंड कि अधिति मों तर्रावी नठी देटो है कि हां बोलो एरिस साब मैं हूं तुगराम आटो क्या बोल सु खबर साब वो इंपरेल मोटर वाले विक्रम मखीजा का मडर हो गया है सुबात का रिच किस ने मारा वहीं तो पचास उर्वे की खबर है उसे मानने वाला कोई नेवी का बहुत बड़ा अफसर है क्या नम हो उसका कमांडर उस्तंप आवरी आवरी कि एटो क्या तेर को पचास नहीं सो देगा पर ये खबर किसी और अगबार को मत देना समझेयों आप बेफिक सब करेंगे सब करेंगे अब मेरे ये दिन वापस आएंगे गोदी में आग तीन सो लोग राग वाराजार कॉपी भी की आसमान से सोना बरसा शट्राजार कॉपी भी की प्रें आक्सिडेंट चार सब लोग बारे गए तेरा हजार फाट सब काफिस भी की अरे कहां मरी गेल हो अरे प्रिंटिंग बन करा हम ना जी लेकिन सर्फ प्रेस रोल हो रही है नुकसर हो जाएगा अरे गेल सब पात वो सब चोननी ऐसी खबर मिली है कि तुम लोगों का प अरे लेकिन सब्सक्राइज कर अजी आपकी एफ अभी बाहर निटार कर रही है आप नसे मिली मिली आपकी बाहर इंटार कर रही है अपन से मिली जाव कर लीव आ अरोंग मेंट आनीवान एक भीस खुक हो आए बोस। भाटका के अवा हुए जब पेस्ट आए इसमाशनी अविछ बॉड़ी यह तो एक प्रुडन ही था क्या मतलब सरिये विक्रम मखिया करेक्टर बारे में तो आपको मालूम ही होगा साला अपने आपको काम देट की ठड़ी ओला समस्थर दा लेकिन एक बात मेरी समाझ भी नहीं याई कि एक कमांडर की भी ऐसे हागी प्रक्रम कैसे पड़ गई करौ कि रिया और जारते के वत्याव च्रॉग समस्थर ड़ बढ कि हमृजङ दन जा जिलगर के बारे समस्थर अँन के उट होंच ancर Оसी बचरतन बर चानी एब क्रीम क्रेन सहे प्राशबल से अंतर आपके विष का ए और हमृत मारी जाल दे जाहिए, चारा मुझे लाक्ष्मान, I want him hanged. Don't worry, Vikram हमारी सिंधी कम्यूनिटी का बहुत ही इंपॉर्टन्ट मेंबर था. I guarantee you, Rustam's conviction. और रिसका क्या करें? Tabloid है, just ignore it. यह रदी पेपर या इसके दिवालिया मालिक को कोई भी सीरिस्ली ने लेता. He's a nobody. Yes, sir? जेजे शाफ के साथ एपॉंटमेंट है. Sure, sir. Good morning, sir. बहुले रच, सु काम पड़ियू. आपने रुस्तम पावरी काटो सुना होगा. मक्हीजा था हैड़िट कमेंग. बस रुस्तम का सुनके मुझे अफसोस हुआ. मैं उससे एक-दो बार मिला हूँ. नाइस पए. जेजे साब, ये केस लक्षमन खंगानी के पास क्यो गया है? क्यो? अब ये तफाक्तो नी उसकता ना? कि मक्हीजा और खंगानी, बहुन थिंदी है. प्रीटी मक्हीजा थूजिए उस इर इंफलेंस. कि मक्हीजा थूजिए उसकता हूँ, ये उसकता हूँ, ये उसकता हूँ, ये उसकता हूँ. ये अच्छा लॉयर रोके. क्यों? जेजे साहब ये खांगानी बहुत जालूच है. और रुस्तम को अपने बचाव के लिए एक फैर चास तो मिल्ला जाहिए नहीं, सर. ने आप बेशा मुचे गाली रिटू. आप ये जानते हो के रुस्तम डिट ये राइड थिंग ये रॉंग वे. और आप ये जानते हो, कि रुस्तम डिट डिट से जानते हों? कैसे आया एक्सी बाड़ा दिया चल शुरू कर बहुत मेरवानी जेज़ साव एरच जी ही मैं रोज सुबह ओठकर सारे अख़ार पड़ता हूं रुस्तम के लिए लोगों में सिंपथी कम नहीं होनी चाहिए जूरी सबसे लास में डिसाइड करती है पहले पबलिक डिसेड करती है जी जाल़् पंचास 7 फैसा फिक्रायम मकीजा शेकर सिकरें विद्या में मायर जादू तो ना करके वुर्त को अपना शिकार बना था आज गवांडर की सौस्त में पैशी झाल झाल मेरे पास याप्लिकेशन आई है ए इंडियन नेवी की तरफ से अप्लिकंट, इंट्रदेश यूसल्फ मैं लेफ्टिनन कमांडर पुजारी, नेवल लॉकार्डर से. इंडियन नेवी की तरफ से हमने दरख्वास की है कि कमांडर रूस्तम पावरी को पुलिस की बजाए नेवल कस्टिडी में अखा याए. On what grounds? मैं लॉड, कमांडर पावरी नौसेना के एक डेकोरेटीड ओफिसर है, ऐसे में उने पठी क्रिमिनल के साथ रखना ठीक नहीं होगा इस अ क्रिमिनल, इसमे बेरे भाई को मारा है, यह शुड रमेन इन पोलीस का स्टडी, आप काउन? मैं विक्रम मकीजा की बेहन, प्रीती मकीजा. आपके भाई की मौत का मुझा आफसोस है मिस्मकीजा, लेकर अगली बार अगर आपने मेरी कोट की प्रोसीधिंगें निटरप की, ता आप होल रोल्ड यू निकंते, ता आपके बाई की मौत का मुझा अफोस है मिस्मकीजा. प्रिदी, सिट दाओ. प्रसीड. सर, मैं ये कह रहा था कि जब भी इनकी मौजूदगी की जरुवथ होगी, हम इने हाजिर कर देंगे. इन नेवी इस विलिंग तो गिव इस अंडर्टेकिंगे. अब्जेक्शन विल्ग इन्वेस्टिकेटिंग अफिसर? नन, मैंलोड. एक्स्कूज मी, मैंलोड. मैं पोलिस केस्टेडी में रहना चाहता हूं. मुझे मेरे रैंक या जीवेंट्स की वज़ज से कोई स्पेशल ट्रीट्में नहीं चाहिए. एक्स्कूज मी, मैंलोड. आम कैप्टन सीपी चेरियन. मैंलोड, अगर आप एजाज़त दें, तो क्या मैं एक मिनिट कमांडर पावरी से बात कर सकता हूं? हम. पुस्तम, नेवी तुम्हारे सपोर्ट में है. तुम्हें आफिसर्स में में रखा जाएगा. और वहां तुम्हारे पास सारी सुवधाय होंगी. सर्म, मैं पुलिस केस्टेडी में ही लेना चाहूंगा है. ये डिरेक्ट ओर्डर्स हैं. आइफियूस. अपने अस रवाये का अंचाम जानते हो. मैं लॉर्ड, मैं आदालत से रिक्वेस्ट करूँगा कि मुझे पुलिस केस्टेडी में ही रखा जाए. प्लीजूस. ये ये अवनर. चाहशीट का क्या स्टेडिस, अफिसर? सर्म, मेरी इंवेस्टीचिशन अभी चल्रही है. अब जल से जल चाहशीट फायल करिये. ये सर्. अदालत कमांडर पावरी को साथ दिन की पुलिस कस्टेडी देती है. कमांडर और विक्रम में क्या सम्मद थे? वो दोस्ते. इन फाक्त, रुस्तम, विक्रम, सिंथी और मैं, हम सब एक ही सर्कल में थे. दोस्ते. मिस्सिस पावरी और विक्रम मकीजा, ये दोनो नस्दीक का बार? वो पहले सब साथ मिलते थे. साब, में, साब, विक्रम, प्रिती. जब साब लंदन चले गए, तो ये तीनों साथ में मिलते थे. तभी मुझे लगा कुछ तो गड़बड है. तो ये दोनों मिलने लगे हैं. कहा मिलते थे लोग? मेडम, कहा मिलते थे? हर जगा. पपलिक में, प्राइविट में. साब, मेडम तो घर पे भी आती थे. आपको ये बात गलत नहीं लगती थे. इसमें गलत क्या? सिंथ्या को ये पच्ची नहीं थी. उसको मेरा भाई पसंद था. हावेंट ये होड़ टर्म, कंसेंटेंग अडल्स? फिर? फिर क्या हुआ? फिर क्या साब? उन्होंने चिठिया पड़ी और गुस्या में अपनी पोटो वाली प्रेम तोड़ दी. कितने वजे की बात है? सर, सुबा तक्रीबन पॉने नौ बजे है. फिर आगे क्या हुआ? कमांडर साब इस और राइट कहके चले गए. लंडन मिस्स पावरी कमांडर पावरी लंडन क्यों गए थे? उन्हें वाओ अफिशल जूटी पर भीजा गया था. मिस्स पावरी विक्रम मखीजा को आप कितना पसंद करती थी? किन आ लीफ प्लीज? आम वरी टायर. साइब, तॉमांडों को क्यों पकड़ करके वे? एक और मेडल देकर छोड़ जाहिए. कमारे साव, अलवेल, कोई तकलीफ तो नहीं? जी, बिलकुल नहीं. And thank you for all this. अगर आपको इतराज नहीं तो आपसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूं आपकी जाती जिन्दकी के बारे में. अगर आप जवाब नहीं देना चाहें, तो कोई बारे. पूछीए. विक्रम मकीजा से आप पहली बार कब मिले थे? तकरीब इंडेड साल पहले. व्रियर एड्मिरल प्रशांद कामत की बद्धे पाटी पार. कमांडर रुस्तम पापरी. विक्रम मकीजा. प्लेजर मीटे में. उस दिन के बाद हम ऐसी कई पार्टी में मिले. And we became very good friends. Sir, DCB साइब कपोने? कमांडर आप लंडन किसलिये गए थे? ओ ऐसे. हम? यहनि अफिशल सीक्रेट साइब के तहद, I cannot share those details with anyone. I'm sorry. No, it's okay. हमारे पास कोई लेगल रिकोस है? Not advisable, sir. But sir, कमांडर पापरी यहां रहें यहां, क्या फरक वड़ता है? I need those documents shared in at any cost. अगर वो पेबस किसी के हाथ लगए तो, we'll be in deep trouble. उसके घर पे बेज़ो किसी को. आये. सुराब खानवाला, senior advocate. I've come here to help you, my son. मैंने तुम्हारा केस लड़ने का फैसरा कर लिया. इतने बड़ी गलती कैसे की, सुराब भई? It's an open and shut case. मेरे हाथों से विकरम का खून हुआ, and I admit it. इस बात किसी और से मत कहना, वरना भगवान तो क्या, मैं भी तुम्हारी मदद नहीं कर सकता. रुस्टम, मेरे सोर्से से पता चला है कि सिंथिया, हादसे के पहले विकरम के साथ थी. और मैं अपने अखबार के जरीए सब कुछ, पब्लिक को बताऊंगा. Don't worry. बस तुम इस वकालत नामे पे साहरेंगे, बचाने के चकर में आप लोग मेरी पत्नी की खुले आम बेज़ती करने पे उतरेंगे. थैंक्स, बट नो थैंक्स. प्लीज. सर्थ. काईए. रुस्तम अपने बचाव के लिए वकीर लखने से इंकार कर रहा है. क्योंकि उप नहीं चाहता है कि तुम्हारी पब्लिक में बड़नामी हो. क्योंकि तुम्हारी नहीं चाहता है कि तुम्हारी को अजाद देखना चाहती हो? कुझे इस बात से कोई तक्लीब नहीं है. कि कोई मेरी बारे में क्या उपीनियन रखता है. लेकिन हम और इसे को आजाद देखने के लिए कुछ भी करने को तयार हूँ. हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं परेगी. बस थोड़ा कुछ से ही काप चल जाएगा. कर दोड़ा कर दोड़ा कर दोड़ा है. कर दöyle मेरा है. कर दोड़ा करता है. कर दोड़ा कर दोड़ा है. कर दो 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 झाल झाल चाल मैण मैण वो आज भी आपसे मिलना नहीं जाते मुझे इनसी मिलला ही होगा इस वेरी इंपोर्टन्ट ओ मैडम इसर किया थे कानून है अगर व आपसे नहीं मिलना चाहते तो आप क्यो किया आप अनतक मेर थी नहीं पहुक्चा से थे कमंडर साप, यह आपकी बीवी ने भेज़ा है जाए कर दो में अपकी कर दो है कर दो हाँ कर दो कर दो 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 कि बीजा है कि अगए लोगुख आज़ी जो में तागुंग। कि अविष और कि अविक लग्तरिंगे को अवित में, आज ये I'm so sorry, I was so lonely. लोगवार्वा बट्शनीव को बिर्ज़ी ऑनोगा। कि अविट्को नाइवार्वार्य में, कि अशो रोग्या है, रुष रुष मैं कम्सार पगई टी रुष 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 जब तुम्हें पिर से छे मेने के क्रूज पे जाने की ओर्रस पे ले, मैं नहीं चाहतीती कि तुम जाओ, पर तुम नहीं माने, यह सब तब शुरू हुआ, मैं प्रीदी के साथ वक्त बिताने लगी, उसके साथ कुछ पल बिताके, मैं अपना अकेलापन भूल जाती, कभी कपार विक्रम भी हमें मिल जाता था, कर्णा पर प्रीदी के वावचिवडे लगी, जब मैं वहां पहुझे जब लगी जब मैं वह पहुचि तुम, I'm so sorry Cynthia, I have to go Urjan Poonah, actually my friend's accident happened but Vikram will take care of you today, I'll see you when I'm back, bye, bye take care but Priti, uh, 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 um, Vikram I'm really sorry but I want to leave, I, I don't know anyone don't be silly, this is your party but I don't know anyone oh, come on, the most gorgeous woman on this planet doesn't really need to care about it, right? um, but, uh, okay, just give it ten minutes if you're still uncomfortable, shali jana, may I? please okay ladies and gentlemen, here she is the birthday girl, Cynthia let's hear it for her happy birthday to you happy birthday to you happy birthday, happy birthday happy birthday, dear Cynthia happy birthday, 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 happy विक्रम्कोई भी मौकाँ ने छोड़ता था मेरी तारिस करने का ये मेर करीबाने का नून जिए झाया थेस्टार जोती है प्रम्पूल सिंथ्या शबक्राइक प्रॉस्पे मैंने मैंने हापी रिटान्स अब देख विक्रम, I can't accept this. क्यों? पसन नहीं है? यो कि यह बहुत स्यादा? महेंगा है? येस ये क्या किया? अब कहाँ? तुम्हें एक्सेप्ट करने में दिक्कत हो रही थी. मुझे तुम्हारी दिक्कत से दिक्कत हो रही थी. अब इतनी बेकार सी चीज़ के लिए हम लोग अपना वक्यों बरबाद करें. तुम पागल हो एक्तम. बेकार नहीं थी. अब जाओ उसे ढूंडो. ढूंड लोगा तो पहन लोगी? हाँ, पहन लोगी. जब पृती कुछ अपतों तक वापस ने लोटी, तब विक्रमी मुझे दिनस पे और पार्टी पे इंवाइट किया करता था. जब विक्रम और में उसकी बंगलोब ही अकीले थे. और एक दिन, जब विक्रम और में उसकी बंगलोब ही अकीले थे. लगताब भी मुसम बसाता होने वाली. पर यू? सिर्थिया! सिर्थिया! अरे रुको! अरे रुको! अरे रुको! युको! युको! य reduce the युको! लज से हमोचती, है? युको! युको! मुको! युको! युको! झाल झाल कि बcenेट करका कि आयाखा sounds काहsta को कि का दो भागे समय क्ठोन क्ष्बाइब चाहिए क्वर चाहिए ऑ्पली आ है कर दो झाल झाल सिंथिया, हमने कुछ कल अपने किया पताये, रुसी, जब तुम पुछे छोड़ के जाए, जब तुम पुछे छोड़ के जाए, कि आए, तुम पहुत हथाए, कि तु मैरी बात नहीं मान रहे हो. विद्ध आपके लिए और प्रॉसस अब बिए शच्छ एगे अगे क्या हुँ कमाल कलता कमांडर अब बीबी भी जा रहा था अभी एक गंटे से उपर हो गया है पतानी दौन में क्या खिचड़ी पकरी है आगे यसा लिगा क्या चिक्ति में यही कि चाकू की नोक पे जबरदस्ती दो आदमी घुसा है और पूरे घर की तलाशी दी आपको कैसे मालू तो हमको काय गुन गदाया है जला जग्कर क्या है कुछ ले गए बुलो कुछ ले गुछ दुंट रहे जो शायद पिला नहीं दूंट वरी जो में कहता हुआ त्यांसे सुनू गदम इट गओ चुपाय होंगे कि मेरी गल्ती की सजाय की मातर फॉची को नहीं बिलनी चाहिए पढ़िये हमारे स्पेशल अडिशन में सिफ एक रुपए में जानिये सिंट्या मोणी के कहानी एक रुपए में एक रुपए में जो है त्याए सुप उसकी ये इमानदरी ही हमारा काम आसान करे की पृती रुस्तम कड़ घरे में खड़े होकर ये कुबूल करे का कि खून उसने किया है मैटर अच्लोस्ट रिलाक्स पृती टेक सीट सुप रिलाक्स समय ये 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 वे चुझ स्थी स्थी स्थ Кफवर प्रटी स्थावर। स्थी आप कोई वकील रखना नहीं चाहते हैं? Yes, Your Honor. आप पर Section 302 के तहत, विक्रम मकीजा की हत्या का आरोप है. क्या आपको अपना गुनाह कुबूल है? जी नहीं, My Lord. I plead not guilty. Order, Order. 25 में से शुरू होगी. आप अपना किस खुद लड़ेंगे? जी हा, My Lord. Remember this, Commander Pavvy. अगर इस अदालत में आप दोशी पाएगे, तो वकील ना होने की वज़े से, आप अपील नहीं कर पाएगे. My Lord, मैं आज यहां लिखित अंडर्टेकिंग देता हूँ कि अगर इस अदालत में मुझे दोशी पाए, तो मैं उपर की अदालत में अपील ही नहीं करूँगा. क्या कमांडर साथ? अकेले केले, तब तो हमेशा आप ही जीतेंगे. क्या है? आएए पहली चाल आप चलिए. पहली चाल तो आप बहुत पहले ही चल चुके हैं. क्यार? क्या आपके और विक्रम के बीच बिजनस रिलेशन थे? पौजी हूँ, बिजनसमन नहीं. जब विक्रम ने मिस्स पावरी को इतनी महंगी गाड़ी तोफे में दी तो आपने इतराज क्यों नहीं किया? सोचा था पर उसे टोकना ठीक नहीं समझा. और दूसरी तरफ दोस्ती ने शक करने नहीं दिया. ट्रस्ट कैन बी अ वेरी वेरी फ़नी थींग. वो सकता है उस वक्त आपके इतरास ना करने की वज़े से विक्रम की हिम्मत बढ़ी हो? बिलकुल हो सकता है. कमाने साब, आपकी शादी के बाद मिस्स पावरी के अलावा आपके किसी और औरत से संबंद रहें क्या? जी नहीं. कमाने साब, आपके सभी पुर्जें तो सलामत है ना? लोबो साब, अगर असली मर्दानगी इसमें है कि कोई अपनी बीवी के होते दूसरी औरत के साथ आश्च करे तो आपका शक वाजिब है. चेक. हम. चेकमेट. मान गए, कमानडर. जब आपने अपनी रानी कुर्बान की तो मैंने सोचा आप गलती कर गठे. लेकिन आप समझ में हाया. वो एक सोची समझी चाल थी. मतलब बाजी जीतने से है. फिर चाह प्यादा कुर्बान हो. यह फे रानी. कर्णाल थी. । अऑ्यादा. लेकिन के लागजाव. यह ले तर्देश क्रिम वगजार जायी नहीं. तौस्ट पषा सिंथिया, मैं तुम्हारे फ्यूचर को लेके बहुत चिंते तो क्यों? देखो, रुस्तम को नीवी से निकालने का फैसला हो चुका है शायद वो तुम्हें डिवोस भी दे देगा और अब बचारा विकर मेनीरा sad you know it's very difficult for a single woman to survive without any support please मेरे पास एक रास्ता है जिसे तुम्हें जिंदगी भर पैसों की कमी नहीं होगी सुना चाहोगी सरूर रस्तुम्हें के पास हमारे कुछ एक्स्ट्रीम्हें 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 जो हमें चाहिए but he's acting kinda strange these days look Cynthia we're willing to give you 10 lakh of rupees for this 10 lakhs? 10 lakhs 10 lakhs admiral karmut माफ कीजेगा मुझे आप लोगों के future के बाड़े में बहुत चिंता हो रही है रस्तुम्हें ने मुझे पहले ही आगा कर दिया था जो मैं कहता हूं से द्धान से सुरो जल्दी एड्मिरल कामत तुमसे मिलेंगे और तुमसे कहेंगे कि मेरे पास कुछ important documents है और उसे हासल करने के लिए बहुत सारे पैसे भी offer करेंगे और जब ऐसा कहेंगे तो तुम उने ये लिफाफा दे देना Is he mad? हम पांच करोड कहा से लाएंगे पिक्रम मकीजा का हिस्सा पांच करोड था वो अब इस स्विस अकाउंट में ट्रांसफर हो जाने जाहिए और आसा मैंने नहीं किया तो तो रुसी ने आपको बताने को कहा है कि ऐसा ना करने का नतीजा आप बहतर जानते हो तो अपनी देश भक्ति की आड में यह ज़स्ट अ ब्लड़ी ब्लाक्मिलिंग ऑपचुनिस्ट राइट लेकिन वो इन पैसों करेगा क्या क्यूंकि जहां तक मैं समझता हूं कम से कम चौदा साल तक वो उक्ता सूरज नहीं देखने वाला है तो यू तेल में आप उसकी चिंता अमद कीजे बस यह पैसे ट्रांसफर करवा दीजे और हाँ प्रुसी इतना भी बेवगूफ ने कि ऐसे सेंसिटिव डॉक्यूमेंट्स यह जो पकड में नहीं आरा है यह बटूव में क्या है लिखा नहीं यह इन्वेंटरी तो पाटिल सामी नहीं एथी ना लॉक्या कि स्टेट्मेंट की फाइल देखे बता इस सताइश एपरियल को कमांडर कितने बजे कहा था आठ पंद रग्ण कुमांडर अपने घर से चला आठ पैफ्पे जहाज पर जहाज पर था तस बजे इंपरियल मोटर और दस फीज पर रिकेम कर दा जहाद से इंपिरियल मोटर्स जाने में कितना टाइम लगता है बाजू में तो है गाड़ी में देस मिनेट तो फिर कमांडर पॉने नौ से दस बजे की बीच कहा था माडम जी इनीड सम इंफरमिशन सर मैं तो पेपर में फोटो देखते ही पहचान गई थी उस नेवी ओफिसर ने दिल्ली एक लाइपनिंग ट्रंक कॉल किया था जी प्लीज भूत नंबर साथ पर चले जाए था था कभी कभी चेंज पूरा नहीं होता है तो हम पैसो के बदले में स्टांप्स दे देते हैं और ये स्टांप्स चुकी पिछले हफ्ते ही लांच हुए थे इसलिए मुझे क्लियरली याद है मैंडम जरा वो दिली वाला फोर नंबर बोली है जी सर थी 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 फाफ सिक जी रोंग रहा है झाल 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 आज सबसे पहले, मैं हमारी जूरी के मेंबर्स का स्वागत करना चाहूंगा। आज आप सब पे एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, जिसे आप सब को निष्ठा एवं इमानदारी के साथ निभाना है। आरोपी कमांडर रुस्तम पावरी पर विक्रम मकीजा की हत्या का आरोप है। दोनों पक्षों के वकील आपके सामने अपने सबूत, गवा और दलीलें रखेंगे। और आपको उसे सुनने के बाद, समझने के बाद, अपना फैसला सुनाना है। क्या एरच बिलिमोरिया अदालत में हाजर हैं। जी, A.S. Your Honor. आपने अपने इस अखबार में लिखा है। क्या फाजी को न्याय मिलेगा। क्या आप इस बात से इंकार करते हो। नहीं जासा। आप जानते हैं कि एक पबलिक प्लेटफॉर्म पर ये सवाल पूछ कर आप अदालत की तौहीन कर रहे हैं। नहीं, मैंने तो सिर्फ एक सवाल किया था, Your Honor. लाइन के एंड पर क्वेस्चन मार्क डाल देने से एक स्टेट्मेंट क्वेस्चन के साथ साथ ऐलिकेशन भी बन जाता है। आपके इस सवाल ने अदालत की काबियत पर शक किया। और इसलिए अदालत की कार्रवाई खतम होने तक आपको जेल में रखा जाएगा। ले जाओ इन्हें। तु भारे चला। अप्रोसिकुशन अपना ओपनिंग स्टेट्मेंट देगा। हमारे सम्विधान में कानून सब के लिए एक है। चाहे वो कोई रईस जादा हो, चाहे वो एक मामुली आदमी हो, या कोई फॉजी। कमांडर रुस्तम पावरी आज हमारे सामने यूनिफॉर्म में बैठे है। जब खून करके उन्होंने अपने आपको सरिंडर किया था, तब भी ये यूनिफॉर्म में थे। यूनिफॉर्म का पूरा इस्तमाल कर रहे हैं वो। लेकिन इस वर्दी के पीछे जो इंसान है, उसकी कर्तूत को मद्दे नजर रखते हुए आपको फैसला सुनाना है। रुस्तम पावरी ने 27 अपरेल की सुभह विक्रम मकीजा की तीन गोलिया मारकर हत्या की। प्रोस्तम पावरी इस बात को बिना किसी शक्य साबित करेगा। थैंक यू तट्स अल, यूर अन्हा इफेंस, यूर ओपनिग यूर जूरी, मेरी यूनिफॉर्म मेरी आदत है, मेरी बाकी अच्छी बुरी आदतों में से एक, जैसे कि सांस लेना, अपने देश की रक्षा करना, बेजजग निस्वार्थ अपना फर्ज ने भाना। मैंने कोई खून नहीं किया, ये बात आपके सामने मैं नहीं, खुद प्रोसेक्यूशन साबित करेगा। थैंक यू, थैंक यू मनु, हमारे पहले गवाँ हैं, डॉक्टर आशर, जो सरकारी अस्पताल में, पोस्ट मॉर्टम के इंचार्ज हैं। मैं इश्वर को हाजर नाजर जानकर कहता हूं, कि जो भी कहूंगा सच कहूंगा, और सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगा। डॉक्टर आशर, क्या आप जूरी मेंबर्स को बताएंगे कि विक्रम मखिजा की मौत किस कारण हुई थी? उनके दिल में तीन गोलियां लगने के कारण… थैंक यू, डॉक्टर आशर! जूरिय मेंबरान नोट करी कि विक्रम मखिया की मौत दिल में टीन गोलियां लगने के कारण हुई थी. No further questions, Your Honor. Court, prosecution से request करती है. क्यार बात repeat ना करें. अदालत दूसरी बार भी उतना ही सुनती है जितना की पहली बार. Sorry, Your Honor. Defense, your witness, please. No cross-examination, Your Honor. Miss Rosie, क्या आप कमांडर पाओरी को जानती है? हाँ, वो हमारे बॉस के दोस्ते और कई बार हमारे ओफिस आये हैं. I see. क्या 27 अपरेल को वो इंपीरियल मोटरस आये थे? जी हाँ, वो करीब आने दस बज़े आये थे. क्या आपको याद है, जब वो आपके ओफिस आये, तब उनके चेहरे पर क्या हावाओ थे? अच्छी तरह याद है, सर्. वो बहुत गुस्से में थे. ऐसा लग रहा था, जैसे इनके सर पर खूण सवार था. फिर उन्होंने आ के क्या किया? उन्होंने पूछा, आप क्या विग्रम सर आफिस में हैं? फिर आपने क्या कहा? मैंने कहा, अब तक तो आई नहीं है, पिर मैंने पूछा, क्या आपको कोई अरजन काम है? उनका जवाब? उन्होंने कहा नहीं, कोई औरजन काम नहीं है, मुझे सिर्फ उसे चांद से मारना है फिर उन्होंने क्या किया? वो गुस्से में वहां से चले गए थांक यू कमांडर, यॉर विटनिस प्लीज मिस्रोजी, मैं आपसे दर्खवास करूँगा कि आपने जो भी अब तक कहा है, वो जूट है, ऐसे आप जच साब और जूरी को बता दें अबजेक्शिन मेलोर्ड, दिस इस मिस्लीडिंग, कन्फूजिंग, वेग, इट इस, इस अनिटलीजिबल कमांडर पावरी, आप विटनिस ऐसा नहीं पूछ सकते हैं, या आपको प्रूव करना है कि उन्होंने गलत कहा माई लॉर्ड, एक लेड़ी को भरी अदालत में पबलिक के सामने गलत साबित करके, मैं उनकी बेज़ित ही नहीं करना चाहता कमांडर पावरी, कुछ वक्त के लिए आप अपनी नेवी की तैजीब और प्रोटोकल भूल जाएए, बस यू समझे कि आप एक, एक, बेशरम वकील हैं, जो अपने विटने से कुछ भी पूछ सकता है, जी, मिस रोजी, क्या ये सच नहीं कि जब मैं उस दिन आपके आफि पर बैटने को कहा, और चाय और कॉफी भी ओफर की? हाँ, ये सच है. तो क्या मिस रोजी, मैं ये समझू कि आप उस हर शक्स को चाय और कॉफी ओफर करती हैं, जो गुसे में रहता हैं? जी, नहीं, लिकिन जब आपने कहा किया विक्टरम सर को जान से मारने वाले हैं, तो म मिस रोजी, आपने उस दिन एक ग्रीन कलर का ब्लाउस पहना था, और ये लुकि अट्रोशियस वरी बाग, नो, आपने उस दिन तो वरी गॉज़स कहा था, मैं गुसे में था, विकरम को मारना भी चाह रहा था, और आपको अपकी खूबसूरती पर कॉम्लिमेंट भी दे इसन्ट इस ट्रेंज मिस रोजी, अब्जेशन मिलोड, वाट फॉर लीडिंग क्वेश्चे निकला, उसके बाद आपने क्या किया, मैं अपने काम में विजी हो गई थी, क्या तो मैं पुलिस को ख़ब करने का खयाल नहीं है? अब्जेक्शिन मेलोड, कॉलिग फॉर कॉन्क्लूजिन! ओवरूल्ड! अब्जेक्शिन मेलोड, क्या मेरे जाने के तुरंदबाद आपको ये नहीं सुझा कि आप अपने बॉस को फोन करके उन्हें बाउन करने के कुशिश करें कि मैं गुस्से से निकला उन्हें मारने के लिए? फो… मैं… मैं… मैं बहुत डर गई थी. लेकिन अभी तो आपने कहा कि आप बिजी हो गई थी. I'm very sorry, Miss Rosie. मुझे आपको भरी अदालत में जूटा थापित करना पड़ा. अब्जेक्शिन मेलोड! क्मांडर ये कहकर जूरी को गुम्रह करने की कोशिश कर रहे है कि Miss Rosie ने जूट बोला! लेकिन इनकी बातों से तो यही थाबित होता है. और मैं इसलिए इनसे माफी भी मांग रहा हूँ. Your Honor, please! The Commander should be given a statement. Mr. Khangani, I think I know what I should do. I'm sorry, Your Honor. Commander Pavri, आप एक प्रफेशनल वकील नहीं है. इसलिए आपके कुछ गल्तियां में ओवर्लुक कर रहा हूँ. लेकिन, I'm warning you. Please don't take me or this court for granted. अगली बार, अगर आपने मेरी अदालत में ऐसा कोई stunt किया ना, तो I will hold you in contempt. I'm sorry, Your Honor. जूरी Commander के आखरी लाइन डिसरिकाड करेगी. हमारे अगले गवाह है, Sub-Inspector Patil, जो इस केस के investigating officer है. लेकिन, रेकॉर्ड में लिखा है, किस केस के आयो, Senior Inspector Vincent Lobo है. Where is he? सर्व आर्जन दिल्ली गए हुए हैं. अपॉइट्मेंट मिला? कल दोपर. यह तेरा प्लान मेरी समझ में नहीं आए रहा. रिलाक्स. अरे जानता है ना कितना बड़ा आदमी है, कितना connected है, कुछ लोचा हो तो आपन दोनों का ट्रांसफर अंडमान निको बार हो जाएगा. नहीं होगा, तो अपना मूँ बंद रखना, बाखे में सभाल लोगा. अब मैं विकने स्टैंड में इस घटना के चश्मदीर गवा, भाना भाई वारली को बुलाना चाहता हूं. भाना भाई, 27 अप्रेल की सुभह सुभह क्या हुआ था? सुभह तक्रीबं दस बजे घर की गंटी बजी. विक्रम है, फिर आगे क्या हुआ? कुछ देर के बाद जब मैं बाबा के कमरे के अंदर गया, तो मैंने देखा, कमांडर सहीमने बंदुक्तान रखी सी, और मेरे सामने ही बाबा को तीन गोली मार दी. फिर आपने क्या किया? मैंने इन से पूछा, ये क्या कर दिया आपने? और उनका जवाब क्या था? उन्होंने कहा, उसके मेरी बीवी के साथ गलत सबन थे, इसलिए मैंने उसे मार दिया. मैंने ठीक से सुना नहीं, क्या आप फिर से दोराएंगे? उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा, उसके मेरी बीवी के साथ गलत सबन थे, इसलिए मैंने उसे मार दिया. मार दिया? I have no further questions, Your Honor. Rostam Pavari, your witness. बना बाई, आप यकीन के साथ कह सकते हो, कि आपने मुझे देखा था गोली चलाते हुए? जी साय, क्यों आपको याद नहीं? आपने मेरे सामने बाबा पर तीन गोली चलाई थी. बना बाई, मैं फिर से आपसे पूछता हूँ, क्योंकि आपने मुझे देखा यू बंदुगतान कर विक्रम के सीने पर गोली चलाते हुए? अबजेक्शन, मिलोड. कमांडर विटनेस को खामखा डरानी की कोशिश कर रहे हैं. कमांडर पावरी, मैं समझता हूँ के विटनेस अची तरह से जानता है, कि अदालत में जूटी गवाई देने का क्या नतीजा हो सकता है? I'm sorry, Your Honor. बना भाई, जब आप कमरे में आए विक्रम के, तो उस कमरे का हाल क्या था? कमरा तो पुरा ताह्ष नाष्थ था. अपने नाष्टा किया? Irrelevant question, Your Honor. It is relevant, Your Honor. Just give me one minute and I will prove it to you. Please. Thank you, Your Honor. आपने नाष्टा किया? हाँ, जी, किया. वैसे आप नाष्टे में रोज क्या खाते हैं? भाकरी, वड़ा पाव या पोहे. आप वेजिटेरिने शाकाहरी हैं? जी. उस दिन आपने नाष्टे में क्या खाया था? मुझे याद दें, लेकिन इसमें से ही कुछ होगा. आप उस कमरे में आए क्यो थे? वो बाबा से पूछना आया था कि वो नाष्टा में क्या खाएंगे? जो आना, इन तस्वीरों के मुताबक किचिन में आलवरेडी सॉसेज, ओमलेट और टोस्त तयार थे हैं, जो विक्रम मकीजा का नाष्टा था. और इनकी गवाई के मुताबक घर में कोई नहीं था, सिवा इन दोनों के. अब भणा भाई, ये मत कहना कि उस रोज से आप नौनवेच शुरू करने वाले थे. बनवाई मुझे माफ कर दो साहिब, मुझे माफ कर दो. ये खंगानी साहिब ने मुझे जूट बोलने को कहा था. मैं किचन में था, जब मैंने गोली के आवाद सुनी और जैसे मैं भाग की उपर आया, तो देखा, तो बाबाद मुच उपरे ला था, और आप जब उपराद से किया था, प्रहें किया था, तो बाबाद मुझे दोू ने किया था, बाबाद मुझे, जबाद मुझे कि माफ कर दोुद अन्यू अन्यूछ कि आज की कारवाई यहीं खत्म होती है मिस्टर खंगानी आप ज़रा मेरे चेंबर में आएंगे चला अर्प्रस कंट्रोल कराओ नी किना मच्छर है ओ बाबा यह हावाला थे हाट इलना है किसा राज जबर जस्त कमांडर तो खंगानी साब पर भारी पड़ गया यह किसी ने मुझे ना भीन में थमा दिया अर्जेट कॉल करनी के लिए कहा आपको खास इंफर्मेशन है बोला वोड़े देख्ञ देख्ञ तो एक सीफ मिलेगी? एक सुद जूरी आगे है तुब भागे जल्दी पेपरबार ने पिछक्थ वेजय तरह आप लिखाय के वो बच्चा भी कमकाता है क्या आरच बिलिमोरी आदालत में मौजुध हैं? यह स्या अप्राइब आपको अपने आपको वाँ किया था पिर भी आपने इस केस की विटनेस मिस्स रोजी के गर्बपाद के बारे में लिखा और इसकी मेडिकल रिपोर्ट भी चापी सर मेरा फर्ज है सच्चाई को पबलिक के सामने लाना है फर्ज? जी आइसी और आपने अपने अख़बार की कौपी जूरी मेंबर्स को फ्री में बाटी मुझे लगा बैठे बैठे बोर हो जाएंगे तो कुछ पढ़ लें साइलन्स ओर्डर ओर्डर मिस्टर बिली मोरिया जी सर मैं आज आपको सौर रुपे का जुर्माना और एक दिन की जेल की सजा सोनाता हूं चला चलो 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 साब में इस साइलन्स जूरी मेंबर्स आप उस अख़बार की सारी बातों को नजर अंदास करेंगे योराना अदालत की अगली गवाह है जमना भाई उजयर पता है मेरे को जमना भाई हां क्या सच है कि आप पिछले तीन साल से कमंडर पावरी के घर में काम करती हैं और महां रहती भी है क्या बताएंगी 27 अप्रैल को घर में क्या हुआ था मेरे घर में क्या हुआ मुझे कैसे मालूम तभी मैं बंबई में थी ना OAuth, मेरा मतलब है, कमांडर पाउरी के घर में ओ, इस घर में, तो ऐसा बोलो न, सुबह सुबह मैडम आई और साब से बागी और साब चले गए सुभे सुभे मैडम आई मतलब दो दिन से घर पे नहीं थी न वो और आपके कमांडर साहब वो घर में थे वो अगले दिन दर्या से आये थे अच्छा तो उन्होंने पूछा नहीं कि मेम साहब किसके साथ गई है वो कभी ऐसा पूछते नहीं फिर उन्होंने क्या किया फिर अंदर गये कबाट खोला चिटिया निकाली कुछ पड़ी और बारा की विस्की पिया आपको केसे मालूम कि वह विस्की थी साब कभी-कभी मैं भी उसमें से पी लेती है अब शायलेंस फिर उन्होंने क्या किया फिर उन्होंने गुस्य में आके मेम साब का पोटो था वो फ्रेम तोड़ दी यॉर आनर इस बात को नोट किया जाए कि फ्रेम तोड़ा अब सॉरी ओर आनर जम्ना भाई आपको क्या लगता है उन्होंने ऐसा क्यों किया तो आप क्या करते अगर आपको पता चल गया कि आपकी बीवी दो रातों से किसी गहर मर्क के साथ घर से बाहर है बोलो साइलन्स और ओर ओर जर्ना भाई ये मुकदमा मेरी खिलाफ नहीं है तुम्हारे सहाब के खिलाफ है क्या तुम्हें मालूम है वो मर्द कौन था विक्रम मखी जा इतना घुमा फिरा के पूछने की क्या जरूरत थी सीधा सीधा पूछते थे ना देखो सब मैं तुम्हारे जैसे पड़ी लिखी नहीं हूँ अनपडगवार हूँ लेकिन इतना जानती हूँ कि कोई फोजी आदमी अपने मुल्की सेवा में घर से बाहर रहे तभी उसकी बीवी को कोई अपने घर में लेके जाए वो अदिमी को जीने का अधिकार नहीं है अगर हमारे रुस्तम साब नहीं उसको गोली मारी होगी ना तो एक दम साइसाई किया साबने तायलांस और जमना भाई है सब आदालत आपके विचार जाना नहीं चाहती है जो पूछा जाए उसी का जवाब दीजिए ठीक है सब लेकिन आप मुझा बताओ ना अगर आपको पता चल जाए की आपकी बीवी इस वकील के साथ सौग रही है तो आप क्या करोगे अजय को घुजा हुआ हो ते जब गश्चा आए कि ये लगाओ ये लगाओ इससे मच्छनी काटेंगे लगाओ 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 पूरा क्या विक्रम और सिंथिया के संबंध के बारे में जानती थी? जी हाँ, वो विक्रम और उसकी लाइस्ट्राइल से काफी इंप्रेस्ट थी. और विक्रम का रवया क्या था? विक्रम एक मर्द था और जब कोई भी औरत बार बार किसी मर्द को इशारा दे तो आपका कहना है कि सिंथिया ने संबंध मनाने की पहल की थी Of course I have no further questions, Your Honor Commander Pavri, your witness, please My Lord, मैं विस्पृति को बाद में क्रॉस एक्जामिन करना चाहूंगा Thank you Your Honor, हमारी अगली गवाँ है, मिसेस सिंथिया पावरी मिसेस पावरी, आपके विक्रम मखीजा के साथ नाजायच संबंध थे या नहीं जिक्षिए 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 में आपकारए यह प्रविन्हें जाओ करो तेम्यागले सब्था नाष्ट प्री कि अ विंडर्टिक भी टिर्द्टार् मेंग्यास प्रथब क है से खिर था फ्रद्ट एडिट पहरी सब्सक्राइड कि अ हृट की नहीं है कि आपने विक्रम के साथ संबंद बनाने की पहल की। क्या ये बात सच है। नहीं। पहल विक्रम निखी थी। और संजोग ऐसे थे कि ऐसा हो गया। वो कौन से संजोग थे जिनमें आपने विक्रम से संबंद बनाए। पहल विक्रम से दो जी। मुसके पहल लेक्रम से दोजें विख्रम ने मुझे ख़त लिखे, तोफे बीचे, लेकि मुझे विख्रम के साथ ये रिष्टाप कातुब गटने का फैसला ले लिया था क्या इसलिए कि मैं वापस आने वाला था? नहीं मैं तुमसे ये बात चिपाने बानी नहीं थी मुझे पुरा हैसास था कि मैंने चुकिया वो करा था अब्जेक्शन मेलोर्ड हम् मैं सोच ही रहा थे कि आपकी तबियत ठीक है कि नहीं? सस्टेंड सटाइस एपरिल को जब आप घर लोटी तो आपके सर पे चोट लगी थी कि आदालत को बताएं कि क्या हुआ था? इक्रम मैं आज के बाद तुमें कभी नहीं मिलूंगी और अच्छा होगा कि तुम भी आज के बाद मुझे कभी कॉंटाक ना करो ठीक है तो रुस्तब को हमारे बारे में तुम बताओगी यहां मैं बताओ कि यह मजाक नहीं मेरी जान तुम ही के लगा था मैं तुम्हारा दिवाना हो गया हूं इसलिए इरिश्टा बनाया है खलत मैं तुम्हारे उस फौजी से बदला लेना चाहता था एक बार उसने मुझे अपनी यूनिफॉर्म का पावर दिखा था और अब मैंने पैसे का पाव यूनिफूर्म का इस अरुड़्म एक पैसे कमा लो तुमारे जैसा घटिया अटम के एक बार बराबर बनेपन भाई का यू लुजी पीस फशिट जो आपके साथ हुआ, क्या उसके लिए आप विक्रम को कसुर्वा ठहराती है। जो आपको, मुझे तुवारा मरोसा नहीं तुटना जाहिए ता हुआ, जो हुआ, क्या उसके लिए आपको पच्तावा है। Objection, milord. This is irrelevant to the case. Overruled. जो हुआ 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 हुआ. जो हुआ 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 ... कर दो कर दो मैं लॉइटी मकीजा का क्रॉस एक्जैमिनेशन करना चाहूंगा मिस्स प्रीती क्या विक्रम अपने साथ हमेशा पिस्तॉल करता था उसके पास लाइसेंस पिस्टिल तो थी बट वो से कहा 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 करता था वो मुझे नहीं मालूँ आप इस बात से तो वाकिफ होंगी की गुस्सा उससे बहुत जल्दी आता था वो छोटी-चोटी बात पर पिस्तॉल निकाल लेता था अमा राइट नॉट्रू अट्रू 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 अटॉ यह डाइरी उसके बेडरूम से मिली है क्या आप इसमें देख के यह बता सकती है कि हैंड्राइटिंग आपके भाई की है या नहीं प्लीज अब मिस्पृती क्या अब जोर से चिट्टी पड़ेंगी प्लीज मेरी प्यारी सिंथिया मिस्पृती जोर से सब को सुनाई देना चाहिए मैं तुम्हें लंडन में पली बड़ी मॉडर्ण खयालात वाली लड़की समझता था मुझे नहीं लगता है कि तुम्हें बिल्कुल भी गिल्टी फील करना चाहिए रुस्तम महीने दर्या में निकालता है फॉरें पोच चाता है वो वहां मजे कर लेता है ये बात मुझे मालूम है अब ये वाली पढ़ियेगा और यहां से पढ़िये तुम खामका डर रही हो गोएड एक और भी एक मर्द की तरह बिना गिल्टी फील किये एक से जादा मर्दों के साथ संबंद रख सकती है यह बाद वहीं बढ़िये वाल्टी फिर से एक बार सोच ले आई आई पिर से एक बार सोच ले आई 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 प्लीज कम इन तुमेशिर के OST Home Department सर्थ वाक्षी साहत यह सिनियर इंस्पेक्टर विंसर लोबो हैं बंबे पुलीस इस इन्वेस्टिगेटिटिंग विक्रम मकिजा और उसी सिल्सिले में आपसे कुछ बात करना चाहते हैं I see Actually, you won't believe this but I've been half expecting you and I'm glad you're here Sir, पहली बार सुनना पुलीस को देखके कोई खुश हुआ है क्या पीएंगे आग चाय और कॉफी Sir, मैं वैसे यहां की चाय बहुत अच्छी है दो चाय बेजिए आए मिस्टर लोबो आए प्लीस Yes, Sir जिस दिन उसने विक्रम मकीजा को मारा उस दिन सुबा उसने मुझे यहां फोन किया था इन माइ ओफिस और यह सब बताया लेकिन वह एक गलती कर पैठा उसे यह नहीं पता था कि All the calls to defense ministry are recorded And this will without any doubt Prove Rustam's guilt Sir, मुझे इसके एक कॉपी मिल सकती है Aha, यह आपी के लिए है Thank you, Sir But, Sir आपने खुदी evidence क्यो नहीं दिया, Sir Rustam is a decorated officer And there are certain things that you earned, Mr. Lobo And now you have something that you've earned, rightfully Thank you, Sir Rustam के बताय हुए account में पांच करोड ट्रांसफर हो गए है Madam, एक दस बजी की बामे की टिकेट कीजिए Sorry, Sir दस बजी की फ्लाइट पूरी फुल है मैं आपको दोबजी की फ्लाइट में एकामडेट कर सकती हूँ Okay Okay Prosecution कमांडर रुस्तम पावरी से कुछ सवाल करना चाहती है, my lord कमांडर साहब जरा बताइए जब आपको पता चला अपनी बीवी के नाजायत सम्मंधों के बारे में तब सबसे पहले आपके मन में क्या ख्याला है यही की विकरम का खून कर दो क्या यह सोच गलत नहीं है मेरे हिसाब से नहीं क्यों? आपका और दूसरों का नजरिया अलग है मैं भारती नौसेना का एक officer हूँ जहाँ आज भी अगर एक मिनिट लेट हो जाते हैं तो वो एक serious offense कहलाया जाता है ऐसे मैं अपने ही दोस की बीवी के साथ affair करना unpardonable offense है और उससे भी बड़ा अपराद है किसी औरत पे हाथ उठाना जो दोनों गलतिया विक्रम ने की इसलिए विक्रम जिसे इनसान को जीने का कोई हक नहीं Silence! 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 और इसलिए विक्रम मक्हीजा को आपने जान से मार दिया? जी नहीं, मैंने आपके सवाल का जवाब दिया है कि ऐसे आदमी को जीने का कोई हक नहीं लेकिन मेरा इरादा उसे मारने कर नहीं था तो आपका इरादा क्या था? मैं सिरफ उसे ये जानना चाहता था कि उसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया और ये जानने के लिए आपने शिप्ट की आर्मरी से बंदूक विड्रो की ये ओनर, यही थाबित करने के लिए मैं लेफटनन बिस्ट को बुलाना चाहूंगा आप 27 एपरिल को आइनस मैसूर की ऑफिसर ओफ दे ते थे और मैंने आपकी हाजरी में मैसूर की आर्मरी से एक पिस्टॉल निकाली एमाई राइट? येस सर लिफटनन बिस्ट, उस दिन जब मैंने आर्मरी से पिस्टॉल विड्रॉ की तो क्या आपने मुझे रेजिस्टर साइन करने को कहा? जी नहीं सर, आपने खुद रेजिस्टर मंगवाया था और अगर मैं चाहता तो क्या आपको या किसी को पता चले बगैर आर्मरी से ये पिस्टॉल विड्रॉ कर सकता था बिल्कुल कर सकते थे सर इन फाक्ट, ऐस दी एक्सो अफ दिशिप आपकी केबिन में चाबियों का एक सेट होता है अगर आप चाहते तो पिस्टॉल विड्रॉ करके उसका इस्तमाल करके उसे वापस भी रख देते और बात बात पर अपनी रिवॉल्वर निकाल लेता था ये तो नई बात सुनने में आ रही है जो आपने कहा उसका कोई सबूत है आपके पास यही प्रूव करने के लिए मैं अब मिस्टर रंजीत दास को यहां बुलाना चाहूंगा मिस्टर दास आप क्या काम करते हैं जी अभी मैं विलिंगडन जीम खाना में सिनियर वेटर हूँ उससे पहले मैं CCA क्लब में बेरर था क्या आप विक्रम मकीजा को जानते थे जी अच्छी तरह से वो हमारे क्लब के रेगुलर मेंबर थे पिछले साल जैनवरी में आपके साथ एक हाथसा हुआ था क्या आप अदालत को बताएंगे कि वो हाथसा क्या था उस दिन विक्रम मकीजा आप आपकी पतनी और प्रीती मैडम चारों काड रूम में ब्रीज खेल रहे थे तो लंडन की सारी तैयारी हो गई हाँ यह सर्थ में अब्ले में यहीं आपके तुम विकर के साथ मरुकने वाले का था तुमे के समानों सुर्ण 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 रज्ड़ वेई बहुआ वेई तुम जब जब लेए आपके कहने के मुताबिक, गलती से आपके हाथ से जूस विक्रम मकीजा के जूतों पर गिर गया और उन्होंने अपनी बंदूग निकालके तान दी। जी। दास्ट अल्यूर। यौर अनर, मैं मिस्टर दास से सिर्फ एक सवाल पूछना चाहता हूं। आपने अभी जो कुछ भी कहा, उसका कमांडर साहब, उनकी धर्म-पत्नी, उनके सिवाए, कोई भी और गवा है, जो इस बात से सहमत हो, कि जैसा आपने कहा, वैसी ही हुआ था। See? मुझे इनसे और कोई सवाल नहीं पूछना, Your Honor. आप जा सकते हैं। एक मिनिट, Mr. Das, एक मिनिट. Mr. Das, क्या आप बताएंगे कि ऐसे बड़े-बड़े क्लब्स में, जब ऐसा कोई हाथसा होता है, तो क्लब वाले उसे कैसे टैकल करते हैं। जी, उसके लिए इनक्वेरी बैठती है, और क्लब की कमिटी उस केस की बारी की से जाच करती है। My Lord, उस हाथसे के बाद भी कमिटी बैठी थी। ये क्लब्स पचास साल पुराने हैं और अपनी परंपराओं को बहुत ही सीरिसली लेते हैं। उन्होंने इनक्वाइरी कम्प्लीट होने तक विक्रम मकीजा की मेंबर्शिप को सस्पेंट कर दिया था। और उसके माफी नामे और इन्फुरंस के बाद ही कलब ने उसकी मेंबर्शिप को रिइनस्टेंट किया। ये कलब की मिनिट्स और मीटिंग फाइल्स हैं। कि वो दुबारा ऐसी हरकत कभी नहीं करेंगे। इस माफी नामे और मिस्टर दास के कहने से ये बात साबित हो जाती है कि विक्रम छोटी-छोटी बात पे अपना आपाक हो बैठता था और बात बात पे अपनी बंदूप निकाल लेता था। क्योंकि मैंने उसका ये बिहेवियर पहले भी देखा था। इसलिए मैंने भी अपनी पिस्टॉल साथ ले जाना ठीक समझा। और उस रोज जब मैं विक्रम से बात करने गया ह। विक्रम? क्या बात है कमांडर साब? आज सुबस होई? क्या तुम सिंथिया से शादी करोगे? वाट? क्या मैं हर उस औरत से शादी करूँगा जिसके साथ मैं सोता ह। भी है विक्रम ये मत भूल रुस्तम के तुमेरे घर में हैं और अगर मैं चाहूं तो… अशे रख्यूच मैं सही जुआ है अच्छान आए ये विक्रम कर दो प्यून एक्टार्अ ये विक्रम ये विक्रम अच्छान जुझे तुझे कि में जुझे sä trailer 2019 भूली बाट नुझे 길 मुझसे गोली चली है लेकिन माई लॉड सिर्फ सेल्फ डिफेंस के लिए कमांडर सहाब क्या सेल्फ डिफेंस में तीन गोलिया चलाना जरूरी था यह समझाने के लिए मुझे आपको कुछ दिखाना होगा मैं माई लॉड थैंक यू कंगारी साब यह इंडियन नेवी बेसिक ट्रेनिंग मैन्यूल है मैं इसका पेज नॉमर 24 खोलेंगी यह अब आप उसमें लिखे जो मेथर्ड वो पढ़ेंगी नेवी कहती है पहले मारो जूर से मारो और मारते रहो अगर किसी ने आप पर बंदू क्तांकर रखी है तो आप बिना संकोच गोली चला सकते हैं और गोलियां आप तीन-तीन के बर्स्ट में चलाएंगे थैंक यू ब ट्रेणिंग की वज़े से एक रीफ्लेक्स आक्शन था किमिद फीपर कमांडर साहब आपके मन गढ़नत कहानी के मुतारेक आप में और विक्रम मखीजा में जड़प होई जी तो इसका क्या कारण हो सकता है कि इतनी जड़प के बावजूद विक्रम मखीजा के बदन से ताविल गिरा ही नहीं और पुलीस रिपोर्ट के मुताबिक आपकी सफेद वर्दी पर एक दाग भी नहीं लगा खंगानी साब आप क्या कहना चाहते है कि मैं विक्रम के कमरे में गया अपने हातों से उसके कमरे को तहस्नेस किया फिर अपनी पिस्टॉल निकाल कर मैंने विक्रम पे गोली चलाई फिर विक्रम की रिवालवर लेकर मैंने उसे कॉप करके उसके हाथ में रख दी और ये सब तो आपस ले कह रहे हैं क्योंकि मेरी वर्दी पर दाग नहीं था और विक्रम का टावल उत्रा नहीं था कमान खंगानी साब हम थोड़े ही मिट्टी में कुछ्टी लड़ रहे थे मेरी तरफ से और कोई विटनस नहीं है यह उनर I now rest my case thank you जूरी मेंबर्स आपने भी दोनों पक्षों की दलीले सुनी एक्सूज मी मा लॉड मैं सीनियर इंस्पेक्टर विंसें लोबस सुर्ण मेरे पास इस केस के बारे में एक important information है जो मैं public prosecutor के साथ share करना चाहूंगा with your permission sir thank you thank you thank you your honor inspector lobo ने बहुत ही brilliant investigation करके ये evidence हासिल किया है मैं अदालक से दर्खास्त करूँगा कि इसे शामिल किया जाए क्या evidence है जिस दिन रुस्तम ने विक्रम मखीजा का खून किया उस दिन उन्होंने जीपियो से डिली एक ट्रंक कॉल किया था जिसके बारे में इन्होंने जिकर नहीं किया और सब से छुपा के रखा क्योंकि वो कॉल defense secretary को किया गया था वो कॉल record हुआ था और वो recording हम अदालक में पेश करना चाहते हैं Commander Pavry Yes, Your Honor Any objection? Not at all, Your Honor Hmm Hello Is there Mr. Pejji Bakshi? Speaking Sir, आप ते लिए Bombay से लाइब चाहल है Please speak here, party is on the line Good morning, Sir Who is this? Commander Rustam Pawel Oh, Rustam! How are you? Kawai? Sir, मैं आप से लिए Rustam, listen मुझे मालूब तुमने की ओपोल किया मैं विक्रम से कहता हूँ कि तुमसे मिले और ये ये मैं डर साउड होट करें मिलने तो मैं आप से जा रहा हूँ और मैं आप से छोडूँ मैं नहीं Silence! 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 Commander Pawelie क्या आप मानते हैं की आवाज आपकी है? जी हाँ अब और क्या साबित करना बाकी रह गया योर आणर कमांडर पावरी घर गए उन्हें पता चला कि उनकी बीवी का अफैर विक्रम मखीजा के साथ था फिर वो अपनी शिप गए आर्मरी से पिस्तॉल निका ली और जीपियो से डिफेंस सेक्रेटरी के जी बक्षी को फोन पर कहा कि मैं उसे छोडूंगा नहीं यह कहकर वो विक्रम मखीजा के घर गए और उन्हें बेहरेमी से तीन गोलियां मार दी यह कोई हीट ओ दो मोमेंट का हाथसा नहीं है दिस इस अ क्लिर केस और प्री डिटर्मेंट मर्डर कमांडर पावरी इस एविदेंस पर आपको कुछ कमेंट करना है मैं लॉर्ड मैं खंगानी साब से यह पूछना चाहूंगा कि किस डिक्सिनरी में यह लिखा है कि मैं उसे छोडूंगा नहीं का मतलब होता है मैं उसे मार दूंगा कमांडर पावरी इसे शब्दों का खेल बनाकर एक्स्क्यूज देनी की कोशिश मत कीजिए जिस संदर में आपने इन शब्दों का इस्तमाल किया है और उसके बाद जो घटना हुई है उससे यह साबित होता है कि यहां मैं उसे छोडूंगा नहीं का क्या मतलब निकलता है कमांडर पावरी आपने प्लान करके ठंडे कलेजे से विकरम मखीजा का खून किया है अड़िजेट I finally rest my case, your honor Commander Pavri आपको कोई closing statement देना है नहीं, your honor मुझे जो कहना ता मैं कह चुका हूं I too, rest my case thank you silence please jury members आपने दोनों पक्षों की दलीलें सुनी उनके सारे गवा और सबूत देखे अब आपको फैसला करना है याद रहे फैसला बहुमत से होना चाहिए इसके लिए आप पर समय की कोई पाबंदी नहीं होगी जूरी का जो भी फैसला होगा कल सुनाया जाएगा आप सब्सक्राइब करने के लिए आप सब का शुक्रिया दलीले शुरू करने से पहले हमें एक इन्फॉर्मल वोट ले लेते हैं जी आप से शुरू करते हैं होगा वर इस दावट करने को करते हैं यह दो अविए जाएटाम्टर्म हागा दली डली पाफोगा तने क्मांडर पाओरि गिल्टी और दो लोग अभी अंडिसाइड़ेड रेके इन डिस्एडेड़ छोगावा करो सब्सक्राएगा तर अज़ नहीं नहीं है इस जल्फ डिफेंस अगर फून कीता भी है ते ही जन्ट अन्यबल मुडरर वट श्रीला मुडरर है मैंने अपना वर डिसाइड कर लिया है इस गिल्टी यस अगर उसे मटर कर नहीं होता तो कहीं भी बुला के मार देता आप समझ रहे हो और क्या क्या सुपूत अगिया का ड्रुच को यह प्लांट मंदर था इसका का सब्सक्राइब को हिए उस्क्राइब को शाज़ो जाहिए जगड़ा पन करो कहना साथ सही बोल रहे है आई चेंज माइ वोट तू नॉट गिल्टी क्या बात है प्माडर साथ नेन नहीं आरे आपको भी तो नहीं आरे है एक एक बाजी हो जाए नहीं कमांडर साथ जैसा कि आप समझ चुके होंगे मुझे हारने का कोई शॉप नहीं उस रोज आपने मुझे शत्राज में हराया आजा दालत में मैंने हिसाब बराबर कर दिया कमांडर ये बाजी आप हार चुके बस एक अफसोस जरूर रहेगा कि सच क्या था वो आपके मुझे नहीं सुन पाया मेरी वज़े से आपको कोई अफसोस हो ये बात तो बहुत गलत है लोबो साब आपको देख के ऐसा लगता नहीं कि आप अपनी जीट से ज़्यादा खुश है और आपकी नीन दिसले उड़ी हुई है क्योंकि आपको पता है कहीं न कहीं कुछ न कुछ तो गलत हो रहा है लट मी हेल्प यू लोबो साब ये कहानी एक साल पहले शुरू हुई विकरम के नेवी में बहुत सारे कॉंटाक्स थे और जिस दिन उसे पता चला कि इंगलेंड में एक पंदरा साल पुराना एकराफ कैरियर युहीं अधूरा पड़ा हुआ है तब उसने मेरे सीनियर रियर अड्मिरल कामत के साथ मिलकर एक प्लान बनाया और मेरी पोस्टिंग लंडन में करवा दी और जब मैंने एकराफ कैरियर का इंस्पेक्शन किया तो वो एकदम सड़ा हुआ था मैंने अब्जेक्शन लिया रुस्ताम डोंट वरी ये एकराफ कैरियर हमें आदे दाम पे मिल एक बार इंडिया आ जाए फिर वो सारे चेंजिस कर देंगे जो तुम रेक्यमेंट कर रेंग तो विक्रम इस ये तुम्हें सम्झाएगा रिलाक्स वन स्कॉच प्लीज सार अच्छी रिपोर्ट बना इसके लिए मैं तुझे तस लाक रुपे दूँ तुझे कितने मिल रहे हैं अब तुझे क्या चुपाना पांच करोड रुस्तम सोच लो रुस्तम तुम बहुत ही माबुली बेरे पास और भी तरीके हैं मैंने इस बात को उपर पोचाने का फैसला लिया क्योंकि इस कैम में रियर एड्मिरल कामत इन्वाल था इसले मैं सीधे डिफेंस सेकेटरी बक्षी को मिलने गया जो अन दिनों लंडन में ही थे आरुस्तम तो बताओ क्या जुन बात थी सार आम सॉरी तो इन्फॉम यू था एर्ग्राफ केरियर को लेकर बड़ी गड़बड हुरी है सर पूरा केरियर सड़ा हुआ है तुम ने ये बात अपने सुपीरियर्स को बताई जी सर मैंने रियर एड्मिरल कामत को ये बात बता ये विक्रम भी बेवगूफ है तुम आइमिरी शू ट्रेला इसकी करूरों का खेल है उसे कम से कम तुम्हें 20 लाख ओफर करने चाहिए थे बड़ डून्ट वरी मैं उससे बात करता हूँ मैं तुम्हें 20 लाख दिलवाँगा प्रेसर शोर्ट और जब मैं नहीं माना तो रातो रात मेला ट्रांसफर करवा दिया और इससे पहले मैं उनके खिलाफ कोई एक्षिन प्रपोस करता उन्होंने मेरी पोस्टिंग आइनस मैसोर में करवा दी जो छे मैने के लिए बाहर जा रहा था विकरम ने मुझसे बदला लेने के लिए सिंथिया का इस्तमाल किया और यही मेरी हार थी लोबो साफ जो इनसान देश की इफाज़त की बात करता है वो अपना घर भी नहीं बचा पाया सिंथिया की कोई गलती नहीं थी एक तरफ मेरी जाती जिदगी ती और दूसरी तरफ सर मैं अपसे कुछ मुझे मालूम है तुमने क्यों फोन किया मैं विकरम से कहता हूं कि तुमसे मिले और यह यह मैटर सौट आप करें मिलने तो मैं उसे जा रहा हूं और मैं उसे छोड़ूंगा नहीं और एक और बात लंडन एकराफ केरियर की डॉक्यमेंट कॉपी मेरे प आप लोग कैसे बच्चते हैं रुस्तम डॉंट बी फुलिश अल प्लड़ी एक्सपोस ही और मैं तुम्हे पहले भी कह जो मिले तुम्हे जा रहा हूं बस मुझे यह नहीं पता था कि मेरा कॉल रेकॉर्ड होगा और बखशी उस कॉल को अदालत में आदा सुना कर मेरे ही सब्सक्राफ इस्तमाल करेगा मैं विक्रम के घर पहुंचा तुम्हां कि अधिया कि क्या बात है कमंडर साहब हाथ सुबह सुबह कि अलगता है आपकी धरम पत्नी ने खूब चमप तुम्हां है फिर आपने अदालत में बख्शी और कामन को एक्सपोज क्यों ही किया? सिविलियन्स का नेवी से भरोसा नहीं उठना चीए लोबोसा और हमारे कुछ कुछ करप्ट आफिसर्स की वज़े से पूरी नेवी बदनाम हो और हमारे मुलक के सिक्यूरिटी कंप्रमाईज हो ये मैं नहीं चाहता था और आपके पास एरक्राफ करियर के रिपोर्ट की जो कौपी थी? मेरे पास रिपोर्ट की कोई कौपी नहीं थी इट वोज बलफ मेरा मकस्द सिर्फ यही था कि वो सड़ावो जहाज उस हालत में किसी भी कीमत पर हमारे देश में नहीं आए इंडियन नेवी में एरक्राफ केरियर ज़रूर आएगा लेकिन जो चेंजिस मैंने कहें हैं वो करने के बाद कमांडर साब कल जब जूरी आपको दोशी ढ़राएगी तो नहीं लो बुसा I will walk tomorrow यह जूरी कल मेरा साथ देगी इतना यकीन किसे आप आप यहाँ जो बैठे हैं लो बुसा आप यह जूरी और बाहर पबलिक सब यह जानते तो हैं कि मैं गलत हूपर साथ-साथ यह भी मानते हैं कि मुझे सजा नहीं मिलनी चाहिए विकरम डिसरौ टो डाइ यह जोंट डिसरौ टो बुसा गुष्टा, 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 कर दो, जो चॉआ हो! क्या जूरी का फैसला बहुमत से है जी हां क्या बहुमत से हैं क्या जूरी ने कमांडर रुस्तम पावरी को विक्रम मकीजा की कतल के लिए आठेक के बहुमत से अजली की पावरी के बहुमत से हैं प्रोटी देशे प्रॉटी कि अच्छ। कि अर्ण वे दो! कि अर्णों! मत अर्णों! तो थोटने व्हां! तो रहां, तो खुझ तो चश्वारी! इज़िए प्रिटी प्रिटी दोन्ट वरी हम हाइपोट में अपील करेंगे डेफिनेटली पर मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं ताक्यू झाल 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 झाल